आप हैं SHIKSHA SUDHAR रोजगार के साथ और मैं हूं नीरज। बड़ी खबर हम आपको दे दें कि CTET उत्तीर्ण दिसंबर माह के CTET उत्तीर्ण अभ्यर्थियों के लिए बड़ी खबर पटना हाईकोर्ट से आ रही है। आपको बता दें कि आज पटना हाईकोर्ट में बड़ी सुनवाई हुई CTET दिसंबर 2019 अभ्यर्थियों के केस की, साथ में STET 2019 केस की भी सुनवाई आज पटना हाईकोर्ट में हुई। और ये बड़ी खबर हम आपको दे दें कि CTET उत्तीर्ण अभ्यर्थियों को अब हाई कोर्ट से थोड़ी राहत मिली है। एक बड़ा ऑर्डर आया है अनिल कुमार उपाध्याय, माननीय न्यायाधीश अनिल कुमार उपाध्याय की बेंच से। ऑर्डर में साफ तौर से कहा गया है कि SHIKSHAK BAHALI BIHAR SHIKSHAK BAHALI प्रक्रिया को अब 4 सितंबर 2020 तक रोक कर रखा गया और जब अगली सुनवाई होगी तो सरकार और शिक्षा विभाग को पक्ष रखना है कि आखिर दिसंबर CTET उत्तीर्ण अभ्यर्थियों को मौका क्यों नहीं दिया गया। इस संबंध में हमने अधिवक्ता रितिका रानी से भी बातचीत की है और बातचीत का अंश हम आपको सुनवाएंगे। पर आप समझ लें कि दो बड़े केसों की सुनवाई आज पटना हाई कोर्ट में हुई थी और बड़ा महत्वपूर्ण case C W J C six seven six seven oblique दो हज़ार बीस, इस केस में एक बड़ा ऑर्डर आया है कि SHIKSHAK BAHALI प्रक्रिया अब सितंबर 4 2020 तक स्थगित रहेगी। CTET उत्तीर्ण अभ्यर्थी जो लगातार आंदोलनरत हैं और बहाली प्रक्रिया में ये मांग कर रहे हैं कि उन्हें भी समान मौका मिलना चाहिए। जब CTET उत्तीर्ण हो गए हैं अभ्यर्थी तो उन्हें बहाली से वंचित क्यों रखा गया है। ऐसे में आज पटना हाईकोर्ट में 1 जुलाई 2020 को बड़ी सुनवाई हुई। वरिष्ठ वकील दीनू कुमार, रितिका रानी और ऋतुराज, इन तीनों ने मिलकर इस केस के बड़े बहस को अंजाम दिया और बड़ी सुनवाई के बाद एक बड़ा ऑर्डर CTET उत्तीर्ण अभ्यर्थियों के पक्ष में अब 4 सितंबर 2020 तक बहाली प्रक्रिया को रोका गया है। लगातार जैसा कि आपको पता है कि CTET उत्तीर्ण अभ्यर्थी आंदोलनरत थे, पूरे BIHAR के अड़तीसों जिले से आंदोलन की तस्वीर आप लगातार SHIKSHA SUDHAR रोजगार के यूट्यूब चैनल पर देख रहे थे। और इसी बीच आज की सबसे बड़ी खबर आपके स्क्रीन पर कि CTET उत्तीर्ण अभ्यर्थियों को अब मौका मिलने का एक रास्ता साफ हुआ है और 4 सितंबर 2020 तक बहाली प्रक्रिया को रोका गया है। अगली सुनवाई के बाद ये साफ हो जाएगा कि CTET उत्तीर्ण अभ्यर्थियों का भविष्य क्या होगा। ऐसे में कयास ये लगाए जा रहे हैं कि जब स्टे लगा है तो एक बड़ी जीत के तौर पर इसे देखा जाना चाहिए और CTET उत्तीर्ण अभ्यर्थियों को मौका मिलना अब लगभग तय माना जा रहा है। आपके स्क्रीन पर आप आंदोलन की वो तस्वीरें देख सकते हैं जिसमें अभ्यर्थी लगातार पटना में आंदोलन कर रहे थे, साथ में BIHAR के अड़तीसों जिले में लगातार आंदोलनरत थे। सचिवालय से लेकर बड़े-बड़े मंत्री संतरी तक अभ्यर्थी पहुंच रहे थे और लगातार ये गुहार लगा रहे थे कि CTET उत्तीर्ण अभ्यर्थियों के साथ इंसाफ किया जाए। पर जब इंसाफ नहीं मिला तो अभ्यर्थी पटना हाईकोर्ट पहुंचे और उन्होंने इस केस के बाद अब एक बड़ा ऑर्डर पास करवाया है जिसमें साफ तौर से लिखा हुआ है कि 4 सितंबर 2020 तक अभ्यर्थी अब इंतज़ार करेंगे, BIHAR SHIKSHAK BAHALI रुकी रहेगी और अगली सुनवाई के बाद ये साफ हो जाएगा कि CTET उत्तीर्ण अभ्यर्थियों का भविष्य क्या है। SHIKSHA SUDHAR रोजगार के बैनर तले पटना हाईकोर्ट में ये केस दाखिल किया गया था और अब ऐसा प्रतीत हो रहा है कि जल्द ही बड़ी सुनवाई के बाद अभ्यर्थियों को जीत मिलेगी। ऐसे में अब देखना ये होगा कि 4 सितंबर 2020 को अगली सुनवाई में क्या हासिल होता है। हम आपको बता दें कि आज दो बड़े केसों की सुनवाई हुई है और दोनों में रितिका रानी द्वारा बहस किया गया है। और आपको ये जानना चाहिए कि STET 2019 केस में भी आज बहस हुई है और STET अभ्यर्थियों को भी अब जागने का वक्त है, क्योंकि 6 जुलाई 2020 को STET केस की पुनः सुनवाई होगी। STET अभ्यर्थियों को बता दें कि 6 जुलाई 2020 को केस की सुनवाई होगी, जिसमें वरिष्ठ वकील वाई बी गिरी भी विपक्ष के वकील के तरफ से प्रस्तुत होंगे। ऐसे में STET अभ्यर्थियों को भी अब मजबूत होने का वक्त है। आपको हम रितिका रानी की जुबानी सारी कहानी सुनवाते हैं कि आखिर क्या हुआ था आज कोर्ट में। अगली आवाज़ रितिका रानी की। रितिका मैम, आज केस की सुनवाई हुई और सुनवाई में बड़ा अपडेट ये हो रहा है कि SHIKSHAK BAHALI प्रक्रिया पर 4 सितंबर तक स्टे लगा है। मैम जानकारी दें।
जी बिल्कुल, ये सही इन्फॉर्मेशन है। आज ये केस टेकअप हुआ था ऑनरेबल जस्टिस अनिल कुमार उपाध्याय जी के बेंच पे, और जैसे कि इन लोगों ने लेटर जारी किया 15 जून 2020 को, जिसमें इन्होंने डिबार कर दिया और डिसअलाउ कर दिया CTET कैंडिडेट्स को पार्टिसिपेट करने के लिए।
जी। जी।
तो कोर्ट ने इसमें काउंटर में पूछा है स्टेट से कि आप जब एडवर्टाइजमेंट ऑलरेडी पब्लिश कर चुके हैं 8 जून 2020 को, और सबसे एक बार जब आप एप्लीकेशन फॉर्म मांगते हैं उसके बाद आप सिलेक्शन क्राइटेरिया चेंज कैसे कर सकते हैं?
जी।
That is not permissible in the eye of law.
ji. जी।
इस केस को, इसी पॉइंट को लेके ऑनरेबल हाई कोर्ट ने इस केस में स्टे ग्रांट कर दिया है कि 4 सितंबर 2020 तक ये केस फिर से टेकअप होगा और उनको काउंटर फाइल करना है और इन द मीन टाइम कोई भी बहाली प्रक्रिया नहीं की जाएगी।
जी। मैम, ऐसे में क्या ये कहा जा सकता है कि CTET दिसंबर अभ्यर्थियों के लिए बड़ी खबर हो सकती है?
ये बहुत बड़ी खबर है क्योंकि जब एक बार ऑलरेडी, क्योंकि ये अपॉइंटमेंट चल रहा है 2019 और 20 सेशन के लिए, तो ये डिस्क्रिमिनेट करना कि आप NIOS वालों को अलाउ करेंगे 23 नवंबर 2019 तक और जो CTET पास हैं दिसंबर में आप उनको डिसअलाउ कर रहे हैं, तो ये परमिसिबल है नहीं in the eye of law.
जी। जी। जी।
इसी कारण से कोर्ट ने इसको इंडल्ज, इस केस को सुनवाई करते हुए इसकी अभी स्टे ग्रांट कर दिया गया है।
आगे जो सितंबर में सुनवाई होने वाली है, क्या लगता है CTET दिसंबर अभ्यर्थियों को मौका मिल सकता है?
जी बिल्कुल मौका मिल सकता है, क्योंकि जो लॉ है वो यही कहता है कि जब आप एक बार एडवर्टाइजमेंट पब्लिश कर दिए हैं तो एक बार जब कमेंस हो जाता है सिलेक्शन प्रोसेस तो आप उसमें कुछ भी चेंज कर नहीं सकते। अगर आप चेंज करते हैं तो आपको फ्रेश एडवर्टाइजमेंट पब्लिश करना होगा, जो कि इन लोगों ने 8 जून को किया।
जी।
उसके बाद फिर से अगर आप चेंज कर रहे हैं सिलेक्शन क्राइटेरिया और डिस्क्रिमिनेट कर रहे हैं कि आप NIOS वालों को अलाउ करेंगे, आप टीईटी वालों को अलाउ करेंगे और आप CTET वालों को अलाउ नहीं करेंगे, तो ये साफ साफ वायलेशन आर्टिकल 14 एंड 16 का।
जी।
तो इसी कारण से CTET वालों को पूरा चांस है कि इसमें मौका मिलेगा बहाली प्रक्रिया में।
मैम हाँ। मैम ऐसे में आज जो केस की सुनवाई थी, ये बड़ी बात है कि केस में 12 नंबर पर CTET दिसंबर अभ्यर्थियों का केस था, साथ में STET अभ्यर्थियों का केस भी 13 नंबर पर था और दोनों केस में आप थी।
जी।
मैम STET अभ्यर्थियों की तरफ से हम पूछना चाहेंगे कि उस केस में क्या हुआ?
STET अभ्यर्थियों में ये केस फिर से दोबारा टेकअप होगा सिक्स ऑफ जुलाई को, जो ऑलरेडी एक केस चल रहा है सीडब्ल्यूजेसी नंबर 6139 पंकज कुमार सिंह, तो ये केस भी उसी के साथ टैग कर दिया गया है और बोला गया है, हम लोग का इंटरवेंशन उसमें अलाउ कर दिया है, क्योंकि जब ये एग्जामिनेशन रद्द हुआ वो सीडब्ल्यूजेसी नंबर 5650 में जो ऑब्जेक्शंस रेज हुए थे, जो फोर मैन कमेटी बैठी थी, इंक्वायरी हुई थी, वो उस रिट पिटिशन के फाइल करने के बाद ही हुई थी।
जी।
तो उसमें क्योंकि हम लोगों को पार्टी बनाया नहीं गया था और हम एक नेसेसरी पार्टी थे इस केस में, तो हमारा इंटरवेंशन अलाउ करके इस केस को अब सिक्स जुलाई को पंकज कुमार सिंह के साथ टैग करके इसकी सुनवाई होगी।
मैम STET अभ्यर्थियों का जो केस है, उस केस में आज हमने सुना है कि बड़े वकील वहां पहुंचे थे, मैम कुछ बताएं।
जी, उनके तरफ से आज वाईवी गिरी सर अपीयर किए थे और उन्होंने भी टैग करने की बात कही थी कि साथ में इसकी सुनवाई कर दी जाए 6 जुलाई को, जो पंकज कुमार सिंह का case already pending honourable bench में, वो सिक्स को टेकअप होगा, फिर से इसमें बहस होगा।
जी। जी। धन्यवाद मैम जानकारी देने के लिए। आखिरी सवाल हम आपसे ये पूछेंगे कि जो CTET दिसंबर अभ्यर्थी हैं और न्यायालय पहुंचे हैं, अब उनको क्या लगता है इंसाफ मिल पाएगा न्यायालय से, क्योंकि अभी भी अभ्यर्थी संशय में है, क्योंकि अब बहाली प्रक्रिया अंतिम होने वाली थी और जिस तरह स्टे लगा है, आप इस पर कुछ बोल दें मैम।
जब ऑनरेबल हाई कोर्ट ने कोर्ट को इस केस में ग्रांट किया है स्टे, तो उनको पता था कि इस केस में मेरिट है, उनको पता है कि लॉ का वायलेशन हो रहा है। जब आप एक बार एडवर्टाइजमेंट पब्लिश करके उसके सिलेक्शन को चेंज कर देते हैं तो वो डिस्क्रिमिनेशन है। आप खुद सोचें एक तरीके से कि आप NIOS वालों को अलाउ कर रहे हैं कि आप उनका एप्लीकेशन फॉर्म एक्सेप्ट करेंगे। आप twenty third, twenty third November 2019 तक आप लोगों ने कट ऑफ डेट किया, फिर आप हैंडीकैप कैंडिडेट्स वालों को 15 डेट एक्सटेंड कर रहे हैं। तो हर जब सेशन 2019-20 है तो आप हर जो भी CTET हो, टीईटी हो या BTET पास हो, सबके लिए आप अलग अलग डेट कट ऑफ डिसाइड नहीं कर सकते हैं। आपको सबके लिए एक ही करना होगा। और जब आपने fifteenth sorry eighth of June को ऑलरेडी एडवर्टाइजमेंट पब्लिश करके एप्लीकेशन फॉर्म मांग लिया सबसे कि आप 15 से लेके 14 जुलाई तक एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट करें, उसके बाद फिर आप सिलेक्शन क्राइटेरिया कैसे चेंज कर सकते हैं और आप CTET दिसंबर पास वालों के साथ कैसे डिस्क्रिमिनेट कर सकते हैं।
धन्यवाद मैम, हमको लगता है कि अब अभ्यर्थियों को इंसाफ मिलेगा हाई कोर्ट से और बड़ी जीत मिल सकती है। धन्यवाद बात करने के लिए।
Thank you.
अभी आपने अधिवक्ता रितिका रानी को सुना। CTET दिसंबर उत्तीर्ण अभ्यर्थियों के केस के संबंध में उन्होंने बड़ी बातें कही, साथ में STET 2019 केस के संबंध में भी उन्होंने बड़ी बातें कही। अब 6 जुलाई 2020 को STET संबंधित एक बड़ा केस पटना हाईकोर्ट में आपको देखने को मिलेगा। साथ में CTET दिसंबर उत्तीर्ण अभ्यर्थियों के लिए बड़ी खबर कि 4 सितंबर 2020 तक SHIKSHAK BAHALI प्रक्रिया पर रोक है और ऐसे में CTET दिसंबर अभ्यर्थियों को मौका अब मिलेगा कि नहीं, ये 4 सितंबर के बाद तय होगा। ऐसे में आप ये भी जानें कि पिछले दिनों शिक्षा के निदेशक से हमारी मुलाकात हुई थी और उन्होंने ये कहा था कि 1 जुलाई से 15 जुलाई के बीच पैंतीस हज़ार जो सीट अभी शिक्षा विभाग के पास है उनको जोड़कर SHIKSHAK BAHALI प्रक्रिया में शामिल किया जाएगा CTET उत्तीर्ण अभ्यर्थियों को। अब ये साफ होता नजर आ रहा है कि SHIKSHAK BAHALI प्रक्रिया अब जब रोक लगी है तो शिक्षा विभाग अगर इस मुद्दे पर आगे पहल करे तो इस केस के बाद अब अभ्यर्थियों को बड़ी जीत मिलेगी और SHIKSHAK BAHALI प्रक्रिया में सीटों की संख्या बढ़ेगी और अभ्यर्थियों को मौका मिल सकता है। ये बस एक अनुमान है SHIKSHA SUDHAR रोजगार का। अब आगे देखना यह है कि पटना हाई कोर्ट में इस केस के संबंध में क्या सुनवाई होती है। बने रहे SHIKSHA SUDHAR रोजगार के साथ। आशा करते हैं कि शिक्षा विभाग ने जो हमसे वार्ता की थी उस सकारात्मक वार्ता को अब और ज़्यादा सकारात्मक करने में शिक्षा विभाग पहल करेगी। धन्यवाद वीडियो देखने के लिए, साथ देने के लिए। शिक्षा में सुधार हो, सभी के पास रोजगार हो।